नमस्कार, muqabla देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूँ प्राची पाराशर। तवांग में हुई घटना को लेकर सरकार और विपक्ष में तीखी बहस चल रही है। Congress को लगता है कि डोकलाम, गलवान और तवांग का मुद्दा उसका सबसे बड़ा हथियार है। चीन के साथ तनातनी को लेकर पीएम मोदी पर सबसे तीखे और निजी हमले Rahul Gandhi ने ही किए हैं। तवांग मुद्दे में Congress को एक बार फिर उम्मीद दिखी तो आज संसद में हो हल्ला भी हुआ और बॉयकॉट भी। रक्षा मंत्री rajnath singh ने अपने बयान को प्रोफेशनल दायरे में ही सीमित रखा और लिखा हुआ स्टेटमेंट दोनों सदनों में पढ़ दिया। लेकिन सरकार की ओर से इसका पॉलिटिकल काउंटर के लिए आगे आए खुद गृह मंत्री amit shah। amit shah ने साल 2005 से 2007 के बीच राजीव gandhi foundation को चीन से मिले एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए के चंदे के मुद्दे को उछाल दिया। शाह ने जब बात शुरू की तो चीन के साथ सीमा विवाद में इतिहास का कच्चा चिट्ठा भी खोल दिया। नेहरू की नीतियों का एक बार फिर से रिवीजन करा दिया। Congress को आईना दिखाया और देश मोदी सरकार की प्रतिबद्धता का भरोसा भी दिलाया। तवांग से शुरू हुआ मामला अब Congress के फंड फॉर फाउंडेशन की तरफ बढ़ रहा है। क्या है ये मामला, इसे इसी वक्त क्यों उठाया जा रहा है? क्या Congress को छिपाना चाहती है या फिर सरकार मामले को घुमा रही है? आज इसी पर muqabla में बात करेंगे।
राजीव gandhi foundation को 2005-6 और छह हजार छह सात के वित्तीय साल में चीनी दूतावास से एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए का अनुदान प्राप्त हुआ था। चूंकि एफसीआरए के कानून और उसकी मर्यादाओं के अनुरूप नहीं था, तो नोटिस देकर पूर्णतया कानूनी प्रक्रिया का अनुपालना करते हुए गृह मंत्रालय ने इसका रजिस्ट्रेशन रद्द किया था। फाउंडेशन ने अपना रजिस्ट्रेशन सामाजिक कार्यों के लिए करवाया है और ये जो राशि चीनी दूतावास से मिली, इसका उपयोग भारत चीन संबंधों के विकास पर शोध करने के लिए ये पैसा दिया गया है। अब मैं Congress पार्टी को पूछना चाहता हूं कि इन्होंने शोध तो जरूर किया होगा, क्या उनकी शोध में उन्नीस सौ बासठ में जो हजारों हेक्टेयर भूमि भारत की चीन ने हड़प ली वो शामिल था क्या? और शोध इस पर किया तो रिपोर्ट क्या आई है?
तो ये मसला उठा, जबरदस्त हंगामा आज संसद के दोनों सदनों में देखने को मिला। विपक्ष चर्चा की मांग करता रहा, रक्षा मंत्री rajnath singh ने बयान पेश कर दिया, लेकिन गृह मंत्री के इस बयान को लेकर सियासत एक बार फिर से गर्म हो चुकी है। मेरे साथ दो खास मेहमान हैं, शहजाद पूनावाला प्रवक्ता bjp, अभय दुबे प्रवक्ता Congress. दोनों का बहुत ही स्वागत है। चीन मुद्दे पर बात करेंगे, तवांग पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अभय दुबे जी आपसे शुरुआत कर रही हूं, चूंकि गृह मंत्री ने सवाल आपको लेकर खड़े किए हैं। सवाल यह है कि चीन पर किसने सबसे ज्यादा गलतियां की, कौन इसे छिपा रहा है और इसकी आड़ में क्या देश हित के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है?
हाँ प्राची जी, मैं देश के गृह मंत्री जी से आग्रह करना चाहता हूँ कि भारतवर्ष की भूभागीय अखंडता, अस्मिता, उसकी रक्षा करने का दायित्व हम सबका सामूहिक दायित्व है। आज जब प्रधानमंत्री जी कहते थे कि चीन को लाल आंखें दिखाकर बात करूंगा, जब देश को एक उम्मीद बंधी थी, मगर इतना अधिक भारतीय जनता पार्टी की सरकार सत्ता की भूख के लिए चीन की शरण में चली जाई थी, चली जाएगी, ये कभी देश ने सोचा भी नहीं था।
हम्म।
डोकलाम में जो 71 डेज का स्टैंड ऑफ था, देश को ये बताया गया कि डिसंगेजमेंट हो गया है, दोनों सेनाएं अपने अपने स्थान पर वापस चली गई। लेकिन एक सवाल के जवाब में तत्कालीन रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने पार्लियामेंट को ये बताया कि डोकलाम में उसी स्थान पर चीन ने परमानेंट मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, some infrastructure including sanitary post, trenches and helipads. ये देश की आंखों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने धूल झोंकना प्रारंभ किया। लंबे समय से भारतीय जनता पार्टी के सांसद तापीर गाओ ये मुद्दा उठा रहे हैं कि चीनी सेना अरुणाचल प्रदेश में अंदर तक घुस जाती है। 19 जनवरी को उन्होंने ये मुद्दा उठाया कि वहां से नाबालिगों का अपहरण करके चाइना ले गया है।
ठीक।
जब गलवान घाटी का घटनाक्रम हुआ, दुर्भाग्यपूर्ण घटनाक्रम हुआ, देश ने के सैनिकों ने शहादत दी, तो सबसे पहला जो स्टेटमेंट भारत के विदेश मंत्रालय का आया, उसने ये माना कि यूनिलेटरली चेंज द स्टेटस को।
हम्म।
उन्होंने कहा कि on the late evening and night of 15 June a violent face-off happened as a result of an attempt by Chinese side to unilaterally change the status quo.
ठीक।
उसके बाद जब स्पोक्सपर्सन ने ये बयान दिया, तब उसने भी ये कहा कि भारत के हिस्से में चीन घुसा, लेकिन प्रधानमंत्री जी ने ऑल पार्लियामेंट्री मीटिंग में यह कह दिया कि ना वहां कोई आया है ना घुसा हुआ है। अर्थात चीन ने जो हमारी जमीन पर हमारी भूभागीय अखंडता को आग दिखा।
अभय दुबे जी, आप जो तमाम पॉइंट्स उठा रहे हैं सर, इंपॉर्टेंट हैं और इन पॉइंट्स पर मैं शहजाद जी से जरूर जवाब लूंगी कि ये क्या हो रहा है और चीन की हिमाकत इतनी क्यों बढ़ गई है। लेकिन जो पॉइंट उठाया और जो सवाल मैंने आपसे पूछा था सर, उसका जवाब नहीं आया। जो गृह मंत्री कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि Congress तो कम से कम हमसे सवाल ना पूछे, क्योंकि Congress के समय में क्या हुआ, फिर एक बार नेहरू जी की याद आ गई और खासकर राजीव केयर फंड का जिक्र हो गया कि उसमें जो चंदा मिल रहा था चाइना से, उसका कनेक्शन क्या है फिर?
प्राची जी, गृह मंत्री जी से पूछिए कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी बार बार कह रही है आपको कि चीन का जो इंपोर्ट है वो भारत के एमएसएमई को तबाह कर रहा है। हंड्रेड बिलियन डॉलर का इंपोर्ट इस वर्ष के अंत तक हो जाएगा प्राची जी, जो भारत के इतिहास में कभी नहीं हुआ। इससे बड़ा ट्रेड डेफिसिट आज तक नहीं हुआ।
ठीक,
और पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट पढ़िए, जो गैर जरूरी चीजें हैं, आपको खिलौना की इंडस्ट्री को तबाह कर दिया, साइकिल की इंडस्ट्री को तबाह कर दिया, डोमेस्टिक अप्लायंसेस की इंडस्ट्री को तबाह कर दिया China से।
हम्म,
वो तो यहां तक पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी आरोप लगा रही है कि एंटी, एंटी डंपिंग लॉ के लिए भी रिलेक्टेंट है सरकार, और अवैध माल भी चीन से बड़ी संख्या में।
तो ये कुछ नया नहीं है ना अभय जी। China से हमारे संबंध कैसे हैं और China कैसे समय समय पर धोखा देता है, ये तो कोई नई बात नहीं है। ऐसे में बार बार उस चंदे को लेकर सवाल पूछ रही हूं जिसका मुद्दा गृह मंत्री ने उठाया था। खैर उसका जवाब मुझे नहीं मिल रहा, शहजाद भी इंतजार कर रहे हैं।
जी।
मैं लौटूंगी आपके पास अभय जी। शहजाद, सबसे बड़ा सवाल यह है कि आपकी सरकार से किसी भी मुद्दे को लेकर कोई भी सवाल पूछ लें तो आप Congress की आड़ में क्यों छुपने लग जाते हैं?
हम्म।
आपको Congress का शासन क्यों याद आने लगता है? अब तो आपको भी आठ साल हो गए ना, अब तो आपसे भी सवाल पूछे जाएंगे ना।
ऐसा है, सीसीपी का मतलब आज हो चुका है चाइनीज Congress पार्टी, और इसलिए सवाल पूछा जाता है क्योंकि कुछ लोगों की मंशा केवल राजनीति करना है, राष्ट्रनीति और राष्ट्र सुरक्षा के मुद्दे पर भी। पहले मैं अभय जी के तीन सवाल का जवाब दूंगा और फिर अपनी बातों को रखूंगा, क्योंकि एक विपक्ष के नाते उन्होंने तीन सवाल खड़े किए। डोकलाम के विषय में उन्होंने बताया, आधी बात बताई, उन्होंने ये नहीं बताया कि सन उन्नीस सौ अट्ठानवे से वहां पर हर साल China वहां पर कोई ना कोई कंस्ट्रक्शन उस रोड के, उस प्लेटो के रोड पर करता है, परंतु पहली बार अगर उसको काउंटर किया गया China को, आंख में आंख दिखाकर उससे पीछे किया गया, तो वो दो हज़ार सोलह सत्रह में था, जब डोकलाम में धोखा कौन दे रहा था? Rahul Gandhi चीनी दूतावास के साथ बैठकर चाइनीज फूड खा रहे थे चाइनीज टेंट के नीचे। ये नहीं बताएंगे। अरुणाचल प्रदेश का उन्होंने जिक्र किया, उन्होंने ये नहीं बताया अरुणाचल प्रदेश के विषय में कि जिस गांव की बात वो कर रहे हैं, जिस जगह की बात कर रहे हैं, नाइनटीन फिफ्टी नाइन से Congress पार्टी ने वो गांव सौंप दिया था, वो इलाका सौंप दिया था अरुणाचल प्रदेश में, लॉन्गजू इंसिडेंट हुआ था, और ये तो उनके खुद के चहीते एनडीटीवी की रिपोर्ट में छपा है, पर Rahul Gandhi ने इस बारे में झूठ बात रखी। तीसरी बात उन्होंने कहा इकोनॉमिक ट्रेड के बारे में, ट्रेड डेफिसिट सबसे ज्यादा बढ़ चुका है। देखिए दो हज़ार चार से पांच में वन बिलियन डॉलर हमारा इकोनॉमिक डेफिसिट, ट्रेड डेफिसिट था China के साथ। इन्होंने China का चंदा लिया, एमओयू साइन किया, फोटो भी खिंचवाई Rahul Gandhi ने शी जिनपिंग के साथ, और उसके बाद ऐसे आर्थिक हितों का समझौता किया कि वो ट्रेड डेफिसिट बना छत्तीस बिलियन डॉलर, मतलब दो हज़ार परसेंट से ज्यादा, और आज वो छत्तीस बिलियन डॉलर आठ वर्षों में इक्यावन बिलियन डॉलर हुआ है, मतलब कि बयालीस फीसद। जिन्होंने ढाई हजार फीसद ट्रेड डेफिसिट बढ़ाया, वो बयालीस फीसद बढ़ाने वालों को कह रहे हैं कि हमने आर्थिक हितों का सौदा किया। परंतु मैं आज सवाल पूछना चाहता हूं, मैं श्याम सरन की किताब से कोट करके बताना चाहता हूं कि हर वर्ष ढाई सौ से तीन सौ इंकर्जन, छह सौ इंकर्जन दो हज़ार दस से तेरह के बीच में, डेमचौक, डूमचेली, तियापंगनक, चावजी घाटी सब कुछ दे दिया, अड़तीस हजार किलोमीटर अक्साई चीन का दे दिया। ये लोग आज सवाल पूछ रहे हैं और आज क्या किया है मैं आपको बताना चाहता हूं, सरकार ने क्या क्या किया है, एक मौका दीजिए मुझे।
गलवान में 45 लोगों को मौत के घाट उतारा। इन्होंने पूछा गलवान में क्या किया है? इनकी नेता नगमा ने रिचा चड्डा के ट्वीट को कोट ट्वीट करते हुए कहा, बिल्कुल सही कहा रिचा चड्डा जी, आपके साथ मैं खड़ी हूं। गलवान में हमारे सैनिकों के शहादत पर और उनके शौर्य पर सवाल उठाया। यह उनके नेता ने क्या कहा था कि हमने गलवान में जमीन गंवा दी थी, जबकि एक इंच जमीन ना कल हमने गंवाई है ना गलवान में हमने गंवाई है। इसके अलावा मैं आपको पूछना चाहता हूं, केवल ऐप बैन नहीं किया, दो सौ छिहत्तर ऐप बैन किए वो तो एक अलग चीज है, पांच जी के उस कॉन्ट्रैक्ट से उनको आउट किया, हाईवे के कॉन्ट्रैक्ट से उनको आउट किया। आपने देखा होगा पिछले दिनों की खबरें न्यूज पे आती है, वीवो हो चाहे ओप्पो हो चाहे चाइनीज कंपनीज हो, सबके खिलाफ ईडी के एक्शन शुरू हो चुके हैं और उनके खदेड़ा जा रहा है जिस प्रकार से उन्होंने कार्रवाई की है।
ठीक।
डिप्लोमेटिक फ्रंट पर क्वाड हो तो क्वाड में कार्रवाई करके हमने एकजुटता बनाई है इंडो पैसिफिक रीजन में। उसके अलावा आपने देखा होगा कि इंडिया यूएस की तो अभी एक्सरसाइजेज ऑलरेडी में चल रही है, डिप्लोमेटिक फ्रंट पर खदेड़ा। उसके बाद अब आपको मैं बताना चाहता हूं, मिलिट्री पहली बार एक एक हमारे डिफेंस मिनिस्टर हुआ करते थे, उनका वक्तव्य है मेरे पास, best strategy is not to make any infrastructure along LAC, ये उन्होंने कहा था एके एंटनी ने। आज हमने बाईस हजार सैनिकों के लिए हैबिटेट बनाया है, वही हैबिटेट अरुणाचल प्रदेश सिक्किम के पास भी बन रहा है। हमने साढ़े चार सौ से ज्यादा, एक सेकेंड एक सेकेंड एक सेकेंड, जनता जनता के लिए बहुत जरूरी है मैडम, आप मेरा समय उनको दे दीजिए, फिर उसके बाद साढ़े चार सौ हाउइट्जर
शहजाद आपकी सारी बातें ठीक हैं। नहीं शहजाद, आपकी सारी बातें ठीक है, जनता के लिए बहुत जरूरी है, आपके तमाम नेता बता रहे हैं। नहीं नहीं शहजाद जी, मेरा आपसे भी सवाल है ना, चूंकि आप सरकार में हैं, सबसे ज्यादा सवाल मैं आपसे ही पूछूंगी।
जी,
अभय जी पर जो आप आरोप लगा रहे हैं वो अभय जी से मैं जवाब ले लूंगी, लेकिन मेरा सवाल यह है, जब इतना सब कुछ हुआ है, जब इतना सब कुछ आपकी सरकार ने किया है, लेकिन इस बात से भी तो इनकार नहीं किया जा सकता ना कि चीन बार बार हिमाकत करता है और उसकी हिमाकत को रोकने में हम नाकामयाब रहते हैं।
मैं आपको अभी मेरी सरकार ने क्या क्या किया वो बता रहा हूं।
ये हिमाकत ही तो थी।
अंतर ये प्राची, अंतर ये है कि पहले जब चीन हिमाकत करता था तो अड़तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर जमीन ये गवा देते थे और फिर भी ये लोग जो है कहते थे कि इनके साथ दोस्ती करो, मित्रता करो। अब मैंने आपको डिप्लोमेटिक फ्रंट, इकोनॉमिक फ्रंट और मिलिट्री फ्रंट पे क्या-क्या कार्रवाई की है, मुंह तोड़ हड्डी तोड़ जवाब दिया है। अभी भी जो कल उन्होंने नौ तारीख को नौ तारीख को हिमाकत करने की कोशिश की तो हमारे सोल्जर्स की एडिशनल लेयर लगी हुई थी, वो देखकर वो डिप्लॉयमेंट थी वहां पर, पहले ये नहीं डिप्लॉयमेंट हुआ करती थी, अब एडिशनल डिप्लॉयमेंट हम करते हैं, वो भी हथियारों के साथ और वो भी एडवांस हथियारों के साथ।
आ रही हूं अभय जी।
रफाल वहां पर है, हाउट्जर वहां पर है, सारे हमारे ट्रूप्स वहां पर है। इसकी वजह से जब चाइनीज ने हिमाकत की भी तो उनको खदेड़ा गया, कल नाइन्थ को ही नहीं बल्कि इससे पहले गलवान में भी, गलवान के जो ब्रिज को लेकर बात हुई थी जिसके वजह से उन्होंने ये हिमाकत गलवान में की थी, वो ब्रिज भी हमने कंप्लीट किया। उसके अलावा दस सेकंड और दे दीजिए प्राची जी, बहुत महत्वपूर्ण है, जनता को पता लगना चाहिए कि Congress कितनी झूठ बोलती है।
कंप्लीट करिए अभय जी। हाँ
Congress ये नहीं बताएगी कि हमने साढ़े चार सौ हॉविट्जर टैंक के लिए वहां पर स्टोरेज फैसिलिटी बना दी है, पहली बार हुआ है। वहां पर हैवी एक्सकेलेटर्स वहां पर मूव किए हैं, वहां पर क्रॉलर रोड रॉक ड्रिल्स वहां पर डिप्लॉय कर दिए हैं, नौ नए टनल, ए के एंटनी बोलते थे कंस्ट्रक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं करना है, नौ नए टनल जिसमें ढाई किलोमीटर का सेला टनल बना दिया, ग्यारह और टनल प्लान किए। रोड प्रोजेक्ट में जो वेस्टर्न लद्दाख और ज़ंस्कार वैली है उन दोनों का, एक सेकंड, दस सेकंड, दस सेकंड, उसके लिए ऑल्टरनेटिव कनेक्टिविटी रूट हमने बनाया।
ठीक शहजाद जी, मैं इसलिए बीच में रोकूंगी आपको मैं। ठीक,
डीएसडीबीओ रोड जो ये बनाते नहीं थे, डीएसडीबीओ को अभी हम लोग क्लास सेवेंटी स्पेसिफिकेशन का बना रहे ये सारे तथ्य हैं।
मेरा सवाल घूम फिर के यही था शहजाद जी, मैं इस बात से इनकार नहीं कर रही हूं कि ये सरकार क्या कर रही है और क्या नहीं कर रही है। सवाल उस बात को लेकर है जो देश के लोग भी पूछ रहे हैं, जो विपक्ष भी पूछ रहा है कि चीन की हिमाकत कैसे बढ़ जाती है। आप कोई ठोस कदम उठाइए ना, कुछ ऐसा तरीका ढूंढिए कि चीन बार बार ये हिमाकत ना करे और मेरे देश के जवानों को वहां पर उनका सामना ना करना पड़े। कम से कम ये तो हम सोच लें। खैर मैं अभय जी, हाँ हाँ अभय जी इंतजार करें अब, अब हाँ हम्म
देखिए प्राची जी, बस दस सेकंड और लूंगा। देखा, हम दोनों ही हैं, वो बोलेंगे इसके बाद तो वो पूरा अपना बात रखेंगे।
तो मुझे आप इन्हीं के लीजिए प्राची जी, आप स्टूडियो करें एक तरह
प्राची जी एक पैटर्न देखिए, प्राची जी पैटर्न देखिए, एक दस सेकंड अभय जी दस सेकंड, उसके बाद आप ही बोलिए।
से कराइए, नहीं नहीं बहुत घबरा
इससे पहले छब्बीस ग्यारह हुआ।
हम्म
है
अरे अभय जी क्यों रो रहे हैं आप, आपको ही मौका मिलेगा, आप ज्यादा समय ले लीजिए मुझसे।
ठीक ठीक शहजाद जी, चलिए दो ही लोग हैं ना, मैं उनके पास चली आती हूँ।
दस सेकंड, दस सेकंड में, हाँ मैं उसी का जवाब दे रहा हूं, उसी का जवाब दे रहा हूं, उसी का, उसी का जवाब दे रहा हूं, उसी का।
मेरा सवाल इस बात को लेकर है शहजाद जी, बार बार Congress की याद करना बंद कर दीजिए, अब आप भी आठ साल से सत्ता में हैं। हाँ
देखिए कौन कैसे बिहेव करता है उस पर तो मेरा कंट्रोल नहीं, मैं क्या करता हूं उस पर मेरा कंट्रोल है।
ठीक है,
और इसीलिए छब्बीस ग्यारह हुआ, एयर चीफ मार्शल ने कहा अटैक करो, ये लोग एमएफएन स्टेटस देकर आए पाकिस्तान को।
हाँ चलिए मैं अब अभय जी के पास जा रही हूँ।
अब हमने सर्जिकल स्ट्राइक किया, बालाकोट किया और इन्होंने सबूत मांगे आर्म फोर्सेस से, हमने गलवान में हड्डी तोड़ जवाब दिया।
ठीक है, आपके पास बहुत सारी उपलब्धियां हैं गिनाने के लिए। अभय जी, इनके पास बहुत सारी उपलब्धियां हैं गिनवाने के लिए। बार बार कह रहे हैं कि जो चीजें आपके शासनकाल में नहीं हुई थी वो हमने करके दिखाई, और चीन अगर कोई हिमाकत कर भी रहा है तो हम उसे मुंहतोड़ जवाब देते हैं जो आपकी सरकार में नहीं होता था।
हाँ प्राची जी, मेरे साथी दोस्त को थोड़ा सा एक गिलास पानी दीजिए। बहुत अधिक घबरा घबरा कर वो बात कर रहे हैं। ये घबराहट सरकार के, इनके मंत्रियों के, इनके नेताओं के चेहरे पर भी दिखाई देती है जब चीन के संदर्भित विषय पर बात होती है। मैं विनम्रता से कहना चाहता हूं, क्या ये बात सिर्फ अभय दुबे कह रहे हैं? नहीं, हमको rajnath singh जी ने सदन में यह आश्वस्ति दी थी फरवरी 2021 में कि अब डिसएंगेजमेंट हो रहा है वहां पर जहां चीन की सेना, ये तो स्वीकारते नहीं थे, प्रधानमंत्री ने तो नहीं माना, इनके एमईए ने माना था जरूर कि ये अंदर घुस गए। डिफेंस मिनिस्ट्री ने माना 6 अगस्त को कि वहां पर चीन की सेना अंदर घुस गई है। क्या किया जानते हैं आप? जब Rahul Gandhi जी ने ट्वीट किया ना, तो ये डॉक्यूमेंट डिफेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट से इन्होंने हटा लिया। अब मैं नहीं कह रहा हूं, कोचोंग स्टैंजी है जो काउंसलर हैं लद्दाख काउंसिल के, एक ट्वीट किया इनके भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद ने, जो डिसएंगेजमेंट हो रहा था ना हॉट स्प्रिंग से गोगरा से, पेट्रोलिंग पॉइंट 15 से 16 से जब डिसएंगेजमेंट हो रहा था, तो एक ट्वीट किया उन्होंने, सुब्रमण्यम स्वामी ने, उसका मैं हिंदी में एक लाइन का तर्जुमा बता देता हूं कि चीन कह रहा है जो हमारा है वो हमारा है, जो तुम्हारा है वो भी हमारा है।
हम्म
तो ये जो कोंचोक स्टैंजी है, इन्होंने कहा कि यू आर राइट सर, हमारी 40-50 किलोमीटर के एरिए को इन्होंने बफर जोन बना दिया है, न सिर्फ पेट्रोलिंग पॉइंट 15 बल्कि पेट्रोलिंग पॉइंट 16 पर भी, जो 50 वर्षों से भारत के हिस्से में था। ये नेता इन्हीं के जो कह रहे हैं, Congress पार्टी के नेता नहीं है।
हम्म
यही का यही धोखा इन्होंने फिंगर एरिया में दिया, वहां पर भी इन्होंने कहा था डिसएंगेजमेंट हो रहा है। जो पेट्रोलिंग पॉइंट 4 से 8 तक हम पेट्रोलिंग करते थे, वो 3 से 8 तक नया बफर जोन इन लोगों ने बना दिया, जो भारत के हिस्से को धोखा इन लोगों ने दिया।
ठीक, कंप्लीट करने दीजिए। हम्म
अब मैं पूछना चाहता हूं, बहुत सारी बड़ी बातें इन्होंने की, क्या ये बात सही नहीं है कि आप अब, अब प्रधानमंत्री जी ने वादा किया था कि हम लाल आंख दिखाएंगे, जी ट्वेंटी के अभी बाली के समिट में क्या आवश्यकता थी? बगैर बुलाए प्रधानमंत्री जी जो कहते थे लाल आंखें दिखाऊंगा, लाल कपड़े देखकर बात क्या बात की ये तो बताइए। क्या 2016 का भारतीय जनता पार्टी का ट्वीट भूल, भूल गए जब वो कहते थे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और भारतीय जनता पार्टी का व्यवहार एक जैसा है, और उनके खर्च पर इनके मुख्यमंत्री लोग चीन की यात्रा पर गए।
ठीक,
मैं इसमें राजद्रोह की बात, राष्ट्रद्रोह की बात नहीं करता, कोई राजनीतिक दल तो इनका सत्ता का स्वार्थ है। चूंकि चीन के आगे इनका बोलने का साहस नहीं है, इसलिए ये Congress पार्टी पर झूठे आरोप लगाते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन सच ये है कि आज भारत की भूभागीय अखंडता के साथ बहुत बड़ा समझौता किया जा रहा है सिर्फ छवि के कारण। जिस दिन प्रधानमंत्री जी ये चाह लेंगे कि मेरी छवि से आगे भारत की संप्रभुता, भारत की सीमा की अखंडता और एकता है, उस दिन ये बोलना प्रारंभ।
ठीक,
देखिए, तकलीफ वहीं से है कि स्वीकारना स्वीकारते नहीं प्रधानमंत्री जी।
ठीक, चलिए, ये लोग स्वीकारते नहीं अभय जी, लेकिन आप लोग आप लोग जो सवाल मैं सुबह लगातार उठा रही हूं जब से शुरुआत की है मैंने इस कार्यक्रम की, शहजाद जी से सवाल इसी बात को लेकर है कि आप बार बार Congress की याद क्यों करते हैं।
जिस दिन पूरा देश खड़ा है।
आपसे सवाल इस बात को लेकर है कि चीन पर जब आप बोल रहे हैं और जो गृह मंत्री ने बोला है उस पर जवाब नहीं आ रहा है। सर, आप आप तो जानते हैं ना कि चीन इस देश के साथ क्या करता है, तो क्यों फंड आ रहा था वहां से, और जो नीतियां थी Congress शासनकाल में उसे तो शहजाद ने बताया अभी कोट कर करके बयानों के साथ।
मैंने फिर कहा कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट देख लीजिए, बासठ से लेकर बात करते हैं।
हम्म।
बासठ में जो नेतृत्व था उसकी इच्छा शक्ति थी कि हम युद्ध लड़े, मगर युद्ध लड़े हमने सरेंडर नहीं कर दिया।
हम्म ठीक है,
राजनीतिक इच्छा शक्ति थी कि चलते युद्ध के दौरान अटल बिहारी वाजपेयी जी को आमंत्रित किया। एक तरफ युद्ध चल रहा था और एक तरफ पंडित नेहरू ने कहा कि आइए देश के हितों के लिए हम सब राजनीतिक दल बैठकर चर्चा करते हैं। ये चर्चा तक नहीं कराना चाहते। हम उन्नीस सौ उनसठ का वो चोला और नाथुला का भूल गए जब हमने चीन की
हम्म ठीक,
ठीक है
सेना को खदेड़ कर वहां से भगा दिया था। उसके बाद कभी उसका साहस में सेना पर, सेना तो हमारा सम, हमारी जो जो समूचे देश की भूभागीय अखंडता की रक्षा सेना करती है, मगर राजनीतिक इच्छा शक्ति भारतीय जनता पार्टी
ये सुबह से ही तमाम विपक्षी दलों की तरफ से कहा जा रहा है अभय जी कि सेना को लेकर कोई सवाल नहीं है, सवाल सरकार को लेकर है। शहजाद जी, जो बात अभय जी कह रहे हैं और जो कोट कर रहे हैं तमाम बातों को, देखिए इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता शहजाद कि आप सरकार में हैं, सवाल आप ही से पूछे जाएंगे कि चीन बार बार ऐसा क्यों कर रहा है।
जी, मैं देखिए बिल्कुल हम्म बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, चीन की मनस्थिति जांचने के लिए शायद जिन्होंने एमओयू किया है वो ज़्यादा परिस्थिति बेहतर जानते हैं, पर चीन को कैसे मुंहतोड़ जवाब देना है मैंने उसका तीन उदाहरण दिया आपको, इकोनॉमिक, डिप्लोमेटिक, मिलिट्री।
हम्म
अब मैं आपको बताना चाहता हूं झूठ किस प्रकार से बोला जाता है। अभय जी की मैं बड़ी इज्जत करता हूं, मेरे वरिष्ठ रहे हैं, परंतु इन्होंने कहा कि फिंगर फोर टू फिंगर एट में हमने सारा इलाका गवा दिया। ये आर्म फोर्सेस का, नॉर्दर्न आर्मी फोर्स का स्टेटमेंट है। देखिए please madam, northern army chief ने कहा getting China to pull back behind finger eight is a huge success for us, northern army chief. ये भी नहीं है कि भाई किसी पॉलिटिकल एंटिटी ने इसको कहा है। नॉर्दर्न आर्मी चीफ के भी बयान पर आपको यकीन नहीं है, गजब है। इनकी दूसरी प्रवक्ता है, इनको तो मैं बहुत इज्जत देता हूं, इनकी दूसरी एक प्रवक्ता है, बहुत गाली गलौज और गुस्सा उनको आता है। उन्होंने कहा सूत्रों के हिसाब से ये खबरें चलाई जा रही है कि 9 तारीख को फलाना हुआ, 9 तारीख को फलाना हुआ। सुप्रिया श्रीनेत का ये ट्वीट है, ये देखिए, ये उनकी प्रवक्ता का ट्वीट है साढ़े दस बजे रात को, साढ़े दस बजे, जबकि तेजपुर पीआरओ डिफेंस का स्टेटमेंट, लिखित स्टेटमेंट 8 बजे आप सभी लोगों के पास आ चुका था। ये स्टेटमेंट है पूरी घटनाक्रम को बताते हुए। कितना झूठ Congress पार्टी और आर्म फोर्सेस के विषय में। ये वही Congress पार्टी है, मुझे याद आते हैं वो डिबेट्स, अभय जी यहां पर आकर बोलते थे कि हां हमारे नेता सही कह रहे, गलवान में तो एक को भी मजा नहीं चखाया आपने, किसी को कुछ नहीं कर पाए, 45 लोग मारे गए, ये हमने नहीं कहा, रशिया की टैस ने कहा, ऑस्ट्रेलियन रिपोर्ट्स ने कहा भाई 38 लोग कम से कम मारे गए हैं, हड्डी तोड़ के उनको वापस भेजा। और ये लोग कहते हैं नहीं नहीं नहीं, भारत की सेना जो है सरेंडर कर गई, सरेंडर कर गई, सारी जमीन गंवा दी। ये लोग कहते हैं जिन्होंने अड़तीस हजार स्क्वायर किलोमीटर दे दिया। अब मैं अभय जी से बड़े विनम्रता से पूछना चाहता हूं, श्याम सरन ने अपनी China की किताब में लिखा है कि कैसे टिया पंगनक, चाबजी घाटी, डूम चेली, जोरावट फोर्ट, सारी चीजें दे दी, 600 इंकर्शन हुए, क्या एक्शन लिया आपने? और ये एक बयान मैं आपको सुनाना चाहता हूं, सुनिए।
Independent India, many years as a policy on border, best defense is not to develop the border.
Best defence is not to develop the border. और अब मैं आपको बताता हूं कि हम लोग की क्या पॉलिसी है। ये टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है, ये एक महीने दस दिन पहले की है। India going full steam ahead to reduce border infrastructure asymmetry, मतलब कि इतना एसिमेट्री इन्होंने क्रिएट किया था। China की तरफ सारी चीजें बनी हुई है, हमारी तरफ कुछ नहीं। डीएसडीबीओ का जो है अगर उसको लेवल 70 पे ले जाना है वो कर रहे हैं, टनल बना रहे हैं, ऑल्टरनेटिव रूट ज़ंस्कार वैली और बाकी जगह के लिए बना रहे हैं, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहे हैं, हैबिटेट्स बना रहे हैं हमारे सोल्जर्स और ट्रूप्स के लिए। इन्होंने क्यों नहीं किया सत्तर साल में? इसके अलावा भी मैं आपको रिपोर्ट दिखाना चाहता हूं, क्योंकि ये बोलेंगे कि हम, ये देखिए इंडियाज बिग प्रिपरेशन, एलएसी के अंदर हम, एलएसी के पास हमने रफाल्स डिप्लॉय कर दिए, इतने वर्ष तक इन्होंने क्यों नहीं किया? जिन लोगों ने हमारी जमीनें दे दी, और क्यों दी ये जमीन? ये इसलिए दी क्योंकि China से तीन तीन बार इनको करोड़ों रुपए आए, और जैसा पैसे अंदर आया वैसे इन्होंने आर्थिक हितों का समझौता किया, दो हजार परसेंट से ट्रेड डेफिसिट बढ़ा दिया। जैसा पैसे अंदर आया इन्होंने हजारों जो स्क्वायर किलोमीटर जमीनें हैं वो China को दे दी।
मैं आ रही हूं अभय जी आपके पास आ रही हूं।
ये अभय दुबे जब उठाते हैं सवाल तो हम उनके ऊपर सवाल उठाते हैं, परंतु एक एक सवाल का जवाब हमने पार्लियामेंट में भी दिया है।
ठीक है जी, लेकिन सवाल इसी बात को लेकर है ना कि एक तरफ चीन है, एक तरफ दुश्मन है और एक तरफ अपने देश में ही इस पर चकल्लस हो रही है, सियासी घमासान मचा हुआ है, इसको लेकर सवाल खड़े होते हैं।
सेना पर सवाल मत उठाइए।
मैं अभय जी, मैं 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 अभय जी आऊंगी आपके पास, एक छोटा सा ब्रेक ले रही हूं सर, ब्रेक से जैसे ही फौरन वापस लौटूंगी इन तमाम सवालों के जवाब आपसे लूंगी।
नहीं, उनसे कहिए कि एमओयू क्यों साइन किया इन्होंने China के साथ?
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। muqabla देख रहे हैं आप। तवांग में चीन ने हिमाकत करने की कोशिश की, हालांकि भारतीय सेना ने मुंहतोड़ जवाब दिया और चीन के जो सैनिक थे उन्हें वहां से खदेड़ दिया गया। लेकिन इसके बाद अब अपने देश में एक सियासी घमासान छिड़ा हुआ है, इसी को लेकर लगातार चर्चा जारी है। अभय जी, ब्रेक पर जाने से पहले शहजाद ने पूरी एक लिस्ट गिनाई थी कि इन्होंने क्या किया है और आपकी सरकार में क्या नहीं हुआ था। इन्होंने बताया हमने कंस्ट्रक्शन किया है, हमने रोड्स बनाई है, जो कंस्ट्रक्शन पहले चीन की तरफ हुआ करता था वो अब भारत भी कर रहा है। ये तो सफलता है, इसे क्यों नहीं फिर कोट करता है विपक्ष?
प्राची जी, पेंटागन ने अपनी अमेरिकन Congress को जो रिपोर्ट प्रस्तुत की उसमें इस बात का खुलासा हुआ कि अरुणाचल प्रदेश में जो भारत अपना हिस्सा मानता है उसमें China ने बड़ी संख्या में एक पूरा का पूरा गांव बसा लिया है। तब भी ये हम पर आरोप लगाते हैं और ये कहते हैं कि 58 से वो उसके कब्जे में है। अरे साहब, तो आपने एक्शन क्यों नहीं लिया उस पर? दूसरी बड़ी बात, आज जो सबसे गंभीर घटना है उस पर मैं प्रकाश डालना चाहता हूं। जो डेपसांग का एरिया है वाई जंक्शन का, जहां पर 40-50 किलोमीटर, 18 किलोमीटर तक चीन अंदर घुस गया है, जो दौलत बेग ओल्डी की विश्व की सबसे ऊंची एयर स्ट्रिप हमारी है, वहां पर उसने वाई जंक्शन पर पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12, 12A और 13 तक ब्लॉक कर दिए हैं।
हम्म।
हम वहां पेट्रोलिंग नहीं कर सकते हैं। प्रधानमंत्री जी, हाथ जोड़कर आपसे प्रार्थना है कि वो एक एक स्टेप China अंदर भारत में प्रवेश कर रहा है और आप डिनायल मोड में हैं, इसका संज्ञान नहीं लेंगे तो भविष्य के भारत को इसके
इसका जवाब दे देता हूँ।
हम्म।
बहुत गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे।
हम्म।
क्या ये बात अभय दुबे कह रहे हैं? समूचे सारे जितने पब्लिकेशन हैं, जितने डिफेंस के पुराने एक्सपर्ट हैं, जितने हमारे सेना के पूर्व अधिकारी हैं, ये सब कह रहे हैं। हाँ, ये कहते रहे हाथ जोड़ करके कि कैलाश रेंजेस को आप खाली मत कीजिए, ये स्ट्रेटेजिक अचीवमेंट है जो, जो एलएसी के हमारे हिस्से में था, हमने उसको अचीव कर लिया था, लेकिन चीन के दबाव में
ठीक। हम्म। आपकी चिंता बिल्कुल जायज है अभय जी, एक, एक भारतीय होने के नाते चिंता बिल्कुल जायज है जो आप बातें उठा रहे हैं।
प्राची,
लेकिन एक और चीज आज bjp के तमाम नेता उठा रहे हैं, उनके जबान पर एक बार फिर से नेहरू जी का नाम है और ये कहा जा रहा है कि भाई क्यों नहीं मिल पाई हमें स्थायी सदस्यता यूएन की, यूएन सिक्योरिटी की, तब किसकी गलती थी, तब इतनी नरमी क्यों दिखाई जा रही थी?
प्राची, नहीं प्राची, प्राची, प्राची जी, प्रतिशोध लेने का वक्त नहीं है, वक्त बेहद गंभीर है।
हम्म।
समूचा प्रतिपक्ष आपके साथ है सरकार, लेकिन सरकार को साहस तो जुटाना पड़ेगा।
हम्म। मैं आ रही
सेना तो तत्पर और तैयार है, लेकिन सरकार अगर सरेंडर कर देगी, विश्वास मानिए, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट पढ़िए, अभी जो अभी अक्टूबर के माह तक 75 बिलियन डॉलर का हमारा ट्रेड डेफिसिट हो गया, जानते इतना बड़ी गैप कभी नहीं हुई।
हूं। ठीक है,
और ये देश की आंखों में धूल झोंक रहे हैं बार बार एक दो ऐप बैन करके।
मैं आ रही हूँ शहजाद, एक सेकंड। हम्म।
मैं कहना चाहता हूं, जितनी आलोचना Congress की करना है कीजिए, जो इतिहास में घटित हुआ है उससे कम से कम सबक लीजिए। जो पीओके का भारत का हिस्सा, एक, एक, प्राची, एक, प्राची जी, एक मिनट, एक मिनट प्राची, प्राची जी एक मिनट, मैं, मैं गंभीर से कुछ दो तीन सवाल और उठाना चाहता हूं।
ये ये बड़ी बात आपने अभय जी कही और इस पर तो जरूर एक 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 कमेंट बनता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात आपने कही कि जो, हाँ जी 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 उठाइए
अरे नहीं, इसका
देखिए,
उठाइए, फिर उसके जवाब।
उसका हो जाने दीजिए, इसका जवाब हो जाने दीजिए, फिर करते हैं
चीन, चीन ने, चीन ने, चीन ने भूटान, चीन ने, चीन ने भूटान के साथ थ्री स्टेप एक एग्रीमेंट कर लिया है।
एक सेकंड को कंप्लीट करने दीजिए शहजाद, सब सबको उतना ही टाइम मिल रहा है। हाँ
जो डोकलाम का स्टैंड ऑफ था उसके बाद 14 अक्टूबर 2021 को भारत के विदेश मंत्रालय से जब पूछा पत्रकारों ने तो उन्होंने कहा कि हम नजर लगाए हुए हैं उस पर।
हम्म
कब तक आप नजर लगाए रखेंगे? ट्रांस हिमालयन प्रोजेक्ट को नेपाल के साथ China ने साइन कर लिया। भारत की सीमा में ट्रेन से और सड़क मार्ग से घुसने की
ठीक है, स्पेसिफिक जवाब लेते हैं अभय जी, क्योंकि फिर ना वो सवाल इकट्ठे हो जाएंगे और जवाब नहीं मिल पाएगा।
जी, वो बहुत ये हो जाएगा
आप क्योंकि इंपॉर्टेंट बात उठा रहे हैं, देश की बात उठा रहे हैं, तो शहजाद से जवाब लेना जरूरी है।
जी।
शहजाद, कब तक आप इतिहास की तरफ झांकते रहेंगे? अभय जी तो कह रहे हैं कि कम से कम इतिहास से सबक ले लीजिए और देख लीजिए कि China कैसे बार बार आंख दिखाने की कोशिश करता है।
मैं तो खुश हूं कि आज अभय जी ने मान लिया कि इतिहास में बहुत सारी भूल हुई थी और वो भूल दोहरानी नहीं है और ना हम दोहराएंगे। इसीलिए मैं आपको प्राची जी, मेरे पूरे डिबेट का, आप डिबेट का टाइम देख लीजिए, मैंने क्या किया है उस पर ज़्यादा जोर रखा है। मुझे Congress पार्टी के पर्दाफाश करने में इंटरेस्ट भी नहीं है। ये ऐसी ही डिस्क्रेडिटेड पार्टी है जिनका China के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग हो, जो China से चंदा ले, उन पर क्या बोले। परंतु मैं आपको बताना चाहता हूँ दो तीन बहुत महत्वपूर्ण बातें। जिस न्यूज रिपोर्ट को ये कांग्रेसियों ने ट्वीट किया था यह बताने के लिए कि अरुणाचल प्रदेश में एक गांव China ने कब्जा कर लिया है, उसी न्यूज रिपोर्ट की, उसी न्यूज, क्योंकि पूरा तो पढ़ते नहीं है, आधी पढ़ने की, हेडलाइन पढ़ने की आदत है, हेडलाइन भी इनके हिसाब से लिखी गई थी एनडीटीवी ने, China has built village in Arunachal, show satellite images. उसी रिपोर्ट में फर्स्ट पैराग्राफ में लिखा था, though this area is in Indian territory according to official government maps it has been effective Chinese control since 1959। Since 1959 इन्होंने जिस रिपोर्ट को ट्वीट किया था उसी रिपोर्ट में लिखा था, पढ़ते नहीं है पूरा। अब मैं क्या कर सकता हूं इसमें? दूसरी बात ऐसा है अभय जी, सारा इतना आसान था सब ले लेने का, ले लेना चाहिए था, ले लेना चाहिए था, तो अक्साई चीन में भेज देते ना। पंडित जी के बाद तो उनकी बेटी थी, उनके बाद उनके बेटे थे, उनके बाद उनकी पत्नी और उनके सुपुत्र की सरकार रिमोट से चली, तो आप ले लेते ना अक्साई चीन में अड़तीस हजार जो गवाया था, आप तो और गंवाने पे बैठे थे क्योंकि एमओयू साइन किया हुआ था। चलिए तीसरी बात पे आते हैं क्योंकि ज्यादा समय उस पर जाना नहीं चाहिए। ट्रेड डेफिसिट आज की तारीख में दो तीन दिन पहले का उत्तर दिया हुआ है कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्टर ने कि इक्यावन बिलियन डॉलर है। आप 36 बिलियन डॉलर पर एक बिलियन डॉलर से 36 बिलियन डॉलर ले गए। 2000% जिसने ट्रेड डेफिसिट बढ़ाया वो भी आरसेप में गलती करके, वो हमें कह रहा है आज। वाह गजब बात है। और आखिरी में आते हैं, बताइए कि ये अग्रीमेंट्स किसने साइन की थी 93, 96 और 2005 में, जिसके चलते हमारे फायर आर्म्स इस्तेमाल नहीं किए जा सकते एलएसी के आसपास। अब इसको भी Congress का दोष जो है bjp पे डाल दीजिए।
जवाब दीजिए सर, आपने 2014 से पहले क्या क्या नहीं किया है? मैं आपसे केवल एक ही सवाल पूछना चाहता हूं, बाकी सब छोड़ दीजिए। आपने कहा कि जो स्ट्रेटेजिक हाइट्स ऑक्यूपाई की, बिल्कुल सही कहा आपने, स्ट्रेटेजिक हाइट्स ऑक्यूपाई की ताकि हमारे पास एक डिप्लोमेटिक चिप रहे जिससे कि हम निगोशिएट कर सके। मुझे बताइए 50 वर्ष में, 60 वर्ष में कौन सा ऐसा समय था जब आपने मगर हिल, गुरुंग हिल, रेचानला, रेजांगला, मुखपुरी इसको कभी भी ऑक्यूपाई किया? ये तो हमारे एरिया में था ना आपके हिसाब से, तो आपने क्यों नहीं ऑक्यूपाई किया? अच्छा, जो अभी की घटना हुई है उसमें भी मैं बता दूं आपको, 17,000 की फीट पर भारत की सेना है, दोनों साइड एलएसी के ओवरलुक कर सकती है। ये चीनी आए, उनको मुंहतोड़ जवाब दे दिया और आज भी उसी जगह पर डटे हैं। और उसके बारे में, और वो जिस पत्रकार ने इस रिपोर्ट को फाइल किया ट्रिब्यून के, उसके ट्वीट्स जाकर पढ़ लीजिए। अभय जी, मैं राष्ट्रनीति पर राजनीति नहीं कर सकता, उसमें उसने लिखा है कि वहां पर क्या-क्या भारत की सेना ने बनाया है। मैं राष्ट्रीय प्रवक्ता हूं एक भारतीय जनता पार्टी का, इसलिए मैं अपना मुंह इधर नहीं खोलूंगा। बाकी जिनको जो ट्वीट देखना है वो जाकर देख लें। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपकी सरकार थी, क्यों नहीं बनाया? क्योंकि एक लास्ट बात, एक लास्ट बात, मैं कहां मना कर रहा हूं, मैं आपको बताता हूं एक बात,
नहीं शहजाद जी, लेकिन अगर विपक्ष आपसे सवाल पूछ ले तो उसे आप राजनीति क्यों कहने लगते हैं? अगर आप विपक्ष में होते और यही घटना होती तो आप सवाल ना पूछते सरकार से।
मैं, मैं इसका बहुत अच्छा सवाल है, मैं आपको बताता हूं क्यों। प्राची जी, मैं थोड़ा इंटरनेशनल पॉलिटिक्स भी देखता हूं, 10 सेकंड दे दो, इसके बाद वो जवाब दे।
मैं आ रही हूं अभय जी फिर आपके पास इस, इस सवाल का जवाब ले लें। हाँ
जब ओसामा बिन लादेन को ओबामा की सरकार ने मा, मारा तो ओबामा ने आकर अनाउंस किया कि ओसामा इज डेड, नदी समुद्र में फेंक दिया। किसी रिपब्लिकन ने ये खड़े होकर नहीं किया लाश बताओ, डीएनए बताओ। यहां पर डीजीएमओ ने सर्जिकल स्ट्राइक का अनाउंसमेंट किया, यहां पर आर्म फोर्सेस ने अनाउंस किया बालाकोट एयर स्ट्राइक हुआ, यहां पर पुलवामा हुआ जिसमें हमारे लोग शहीद हुए और उसके बाद बालाकोट किया। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा हम आर्मी की सेना को नहीं, सेना को नहीं मानते, ये सर्जिकल स्ट्राइक है, ये खून की दलाली है, बालाकोट में चील कौवे मरे, Pulwama was an internal job. आज भी कहते हैं। ये आर्म फोर्सेस के स्टेटमेंट पर किसको भरोसा नहीं है? मुझे चलिए प्रधानमंत्री की बात मत मानिए, bjp की बात मत मानिए, परंतु आर्म फोर्सेस के स्टेटमेंट को आप डाउट करते हैं।
ठीक।
ये इनकी राजनीति है और इसीलिए मैं कहता हूं इस प्रकार की राजनीति नहीं करनी चाहिए।
अभय जी, आज जो सुबह से बयान दिए जा रहे हैं, ठीक है अभय जी, अभय जी जो सुबह से हम देख रहे हैं, जितने बयान दिए जा रहे हैं, चाहे Congress हो चाहे बाकी और विपक्षी दल हो, सवाल इसी बात को लेकर उठाए जा रहे हैं कि प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री कब आंखें दिखाएंगे, प्रधानमंत्री कब क्या बोलेंगे।
क्या अटल बिहारी वाजपेयी ने प्रूफ मांगे कभी आर्म फोर्सेस से?
जो रक्षा मंत्री ने बयान दिया, क्या आपको उस पर भी भरोसा नहीं है? आपको नहीं भरोसा है कि वहां भारतीय सेना ने मुंहतोड़ जवाब दिया और जो एक नाकाम कोशिश की थी, जो हिमाकत की थी चीन ने, उसका मुंहतोड़ जवाब दे दिया और लौटा दिया उनको उल्टे पांव बेरंग।
प्राची जी, ये एक अवसर समझता है प्रतिपक्ष कि जब देश के हितों पर सरकार बात करने के लिए बाध्य की जा सकती है, और वो अवसर बिल्कुल सही अवसर है, इसलिए कि चीन ने बहुत बड़े भूभाग पर हमारे कब्जा आज भी कर रखा है।
हम्म।
जिन एग्रीमेंट्स का ये हवाला देते हैं 93, 96 का, वो पीस टाइम एग्रीमेंट होते हैं। सेना के जितने विशेषज्ञ हैं वो इस बात को की गवाही देते हैं कि जब युद्ध के हालात हो जाएं तो वो सारे अनुबंधों को दरकिनार करके उन्हीं की भाषा में जवाब देना चाहिए, जैसा कि हमारी सेना देती है। मगर राजनीतिक इच्छा शक्ति का प्रश्न है, आप सेना को खुली छूट क्यों नहीं देते अगर वो हमारे भारत की हिस्से के अंदर आकर बैठे हैं?
आप जानती है दौलत बेग ओल्डी विश्व की सबसे ऊंची एयर स्ट्रिप हमारी है, वहां पर वाई जंक्शन पर 10 से 13 तक उन्होंने पेट्रोलिंग को प्रतिबंध कर रखा है। और ये जो बार बार कह रहे हैं, वो जो धन सिंह थापा पोस्ट है फिंगर 3 की, वहां से लेकर फिंगर 8 तक जो हम लोग पेट्रोलिंग किया करते थे वो बफर जोन बना दिया। क्यों बना दिया?
हम्म
ये कहकर कैलाश रेंज इन्होंने खाली कराया कि अब हम डिसएंगेजमेंट कर रहे हैं, हम निगोशिएट कर रहे हैं और दोनों सेना अपनी अपनी पुरानी स्थिति पर लौट जाएगी। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये मैं कह रहा हूं, ये तो को, कोचोंग स्टेंजी इनके खुद के सांसद सुब्रमण्यम स्वामी जी के ट्वीट हैं, उसको पढ़ लीजिए। वो कह रहे हैं हमने तो आरोप नहीं लगाया। उन्होंने कहा कि ये सब कुछ 40-50 किलोमीटर का हिस्सा, उन्होंने कहा कि जो 50 सालों से हमारी परमानेंट पोस्ट थी पेट्रोलिंग पॉइंट 16 पर, वो उस तक को हटा लिया इन लोगों ने। देश के साथ इतना बड़ा धोखा मत कीजिए।
हम्म
हमने विश्वास तो किया था ना rajnath singh जी के उस बयान पर जो सदन में दिया था कि हाँ आप डिसएंगेजमेंट करेंगे, लेकिन ये कैसा डिसएंगेजमेंट है कि एलएसी के हमारे हिस्से में बफर जोन पर बफर जोन बनाए जा रहे हैं और कह रहे हैं कि साहब हम जीत गए।
हाँ,
सेना को आजादी दीजिए।
मैं फिर घूम कर आऊंगी अभय जी उसी सवाल पर, मैं फिर घूम कर आऊंगी, फिर मैं शहजाद से इसकी प्रतिक्रिया लूंगी।
सेना ने जो आज अरुणाचल प्रदेश में किया है, जो नाइनटीन
मैं फिर घूम के आऊंगी सर। आठ साल से सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, उनसे सवाल पूछे जाने चाहिए और बार बार शहजाद से सवाल पूछे भी जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले आप बताइए, आप तो सबसे ज्यादा सत्ता में रहे, जो जमीन कब्जा कर ली थी चीन ने, उसका कितना हिस्सा आप लोग वापस ला पाए, बताइए।
देखिए प्राची जी, एक बुनियादी अंतर है। आज से हमारी नहीं, अटल जी की भी सरकार रही हो, हमारी भी सरकार रही हो, हम दृढ़ता से सारी सरकारें और सेना लड़ी है। कोई देश, हमारा देश इतना शक्तिशाली है कि हम दृढ़ता से लड़ सकते हैं, लेकिन बगैर लड़े हमारी भूभाग की अखंडता से समझौता कर लेने वाली पहली सरकार है ये।
हम्म
कि एक बार भी बोला मुखरता से, मैं इनको याद दिलाना चाहता हूं 1994 का पीओ को क्या वो सभी राजनीतिक दलों का रेजोल्यूशन, उसमें कहा था कि हर हाल में हम भारत के, पाकिस्तान ने जो कब्जा कर हमारा हिस्सा कश्मीर का रखा है उसको वापस लेंगे।
ठीक, हम्म
क्या वहां पर इकोनॉमिक कॉरिडोर 26,000 स्क्वायर किलोमीटर में चाइना नहीं बना रहा है? 2017 से कंस्ट्रक्शन कर रहा है। एक बार भी इन्होंने मुंह खोलकर बोला, चाइना को रोकने की कोशिश की? वो जो इकोनॉमिक कॉरिडोर में वेपन्स यूज हो रहे हैं वो वो कश्मीर में आतंकवादियों के पास हैं।
यही तो दिक्कत है सियासत की अभय जी, यही तो दिक्कत है, अपने कार्यकाल की चीजें नजर नहीं आती हैं और दूसरे की कमियां जरूर नजर आने लगती हैं। शहजाद जी, बार बार वही सवाल घूम फिर के इस चर्चा में आ रहा है कि आप सत्ता में हैं और आपसे सवाल पूछे जाएंगे और विपक्ष अगर आपसे सवाल पूछता है तो उसे सियासत का रंग तो कम से कम मत दीजिए।
जी,
जो अभय जी कह रहे हैं, चिंता है उनकी, देश के प्रति चिंता है और आप ही से पूछेंगे।
मेरे से, मेरी पार्टी से, प्रधानमंत्री से हजार सवाल पूछे, भारत की सेना के मनोबल पर चोट ना करे। मैं हाथ जोड़कर केवल इतना ही तो विनम्रता से कह रहा हूं। अटल बिहारी वाजपेयी ने कभी भारत की सेना से या उसके नेतृत्व से ये नहीं पूछा, प्रूफ दिखाइए कि ये कार्य किया था। परंतु आज जिस प्रकार से जब सर्जिकल स्ट्राइक होता है, जिन लोगों ने 26/11 के बाद जो एमएफएन स्टेटस देकर आया पाकिस्तान को, क्योंकि सोनिया गांधी का इशारा था मनमोहन सिंह को, और ये ओबामा जी ने अपनी किताब में लिखा है कि मत करो कुछ पाकिस्तान के खिलाफ, वोट बैंक जो है हर्ट हो जाएगा। उस व्यक्ति के पास क्या अधिकार है भारत की सेना से पूछने का कि भैया बॉडी बैग्स बताइए हमें कितने मरे, चील कौवे मरे थे, किसने कहा था? Congress की तरफ से स्टेटमेंट नहीं आया था क्या? अब मैं बताता हूं, इन्होंने दौलत बेग ओल्डी की बात की, उस एयर स्ट्रिप के बारे में भी मैं बता दूं, 43 वर्ष तक इन लोगों ने उसे परमिशन नहीं दी। ये तो एक हमारे वहां पे अफसर है प्रणब प्रणब बरबोरा जी, उन्होंने ऑन रिकॉर्ड कहा है कि किस प्रकार से उन्होंने उसको शुरू करवाया। और ये बात करते चलिए मैं इनसे एक ही सवाल पूछता हूं, ए के एंटनी का भी मैंने स्टेटमेंट आपको सुनाया कि no infrastructure is best policy, defensive खेलो, कुछ मत डेवलप करो। आज हर जगह हमने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया है, डीएसडीबीओ रोड हो चाहे वो बाकी के एलएसी के आसपास के जगह हैं। आप बताइए ए के एंटनी की पॉलिसी सही थी या गलत थी? और आप बाकी की बात तो मत कीजिए, 50 के दशक में 180 किलोमीटर का रास्ता बना दिया अक्साई चीन में, नेहरू जी क्या कर रहे थे? मैं नेहरू जी पे नहीं जाना चाहता हूं, उनकी जो भूल रही होगी, उनकी जो पॉलिसी रही होगी, उनकी जो मानसिकता रही होगी, वो उस समय के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने किया। आप लोगों की सरकारें आई, आप एक इंच जमीन वापस नहीं ले पाए, सिर्फ देते रहे China को। परंतु मुझे बताइए ए के एंटनी की जो पॉलिसी थी, क्या आप मानते हैं कि वो ऐतिहासिक ब्लंडर था यूपीए का?
जवाब दे दीजिए अभय जी।
मैं तो आज प्रधानमंत्री मोदी जी की नीतियों के बारे में पूछना चाहता हूं, क्या यही नीति अपनाएंगे कि ना वहां कोई आया है ना घुसा है?
हम्म
क्या हम उन सारे हॉट स्प्रिंग में, गोगरा पोस्ट में, डेपसांग प्लेन में जो चीन घुसा हुआ है उसको आज भी आप नकारेंगे? क्या अरुणाचल प्रदेश में अगर पेंटागन बता रहा है कि गांव का गांव बसा लिया
पेंटागन।
हम्म
उसको स्वीकारेंगे? क्या जो चीन ने समझौता कर लिया डोकलाम को लेकर, भूटान से थ्री स्टेप एग्रीमेंट कर लिया, उस पर निगाह डालेंगे?
ठीक,
क्या वो बांग्लादेश के साथ कर रहा है? क्या नेपाल में इंफ्रास्ट्रक्चर, देखिए सब जगह से घेर रहा है। एक आखिरी बात बता दूं प्राची जी, चीन ने अपना डिफेंस का पेपर 2015 में उन्होंने जारी किया था।
हम्म
उन्होंने पाम पॉलिसी, उन्होंने कहा था यूनिफिकेशन ऑफ मदरलैंड, उन्होंने कहा था तिब्बत, नेपाल, भूटान, अरुणाचल प्रदेश, लद्दाख, इनको यूनिफाइड करेंगे। उसको नजरअंदाज करके ये झूला झूलते रहे और उसी का परिणाम हिंदुस्तान को आज भुगतना पड़ रहा है। आग्रह करते सब आपके साथ हैं, इसमें समालोचना हम कर सकते हैं, लेकिन पूरा देश प्रधानमंत्री आपके आप।
ठीक है सर। सर समय खत्म हो रहा है, मुझे चर्चा को यहीं पर विराम देना होगा। लेकिन सवाल यही है कि चीन की हिमाकत बार बार क्यों बढ़ रही है और चीन की हिमाकत के साथ ही देश का जो माहौल है उसमें सियासी चकल्लस क्यों देखने को मिल जाती है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।